वंदे मातरम, जय जिजाऊ, जय शिवराय। मेरे प्यारे सभी भाइयों और बहनों, मैं आज आपके बीच चर्चा करने वाला हूँ छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन के बारे में। छत्रपति शिवाजी महाराज ऐसे सर्वजन प्रतिपालक हुए जिन्होंने प्रजा के प्रत्येक वर्ग को समता, समरसता और मानवता के वो सारे अधिकार उनको प्रदान किए और स्वतंत्रता के वो सारे अधिकार उनको प्रदान किए जो एक अच्छे राज्य के अंदर होना चाहिए। छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन के बारे में हमारे दिमाग के अंदर उनकी जो छवि बना के रखी गई या हमने जो उनकी छवि अपने दिमाग के अंदर बना ली, वो कितनी भर है कि शिवाजी महाराज एक घोड़े पर बैठे और उनके हाथ में तलवार है। ये पहलू था, लेकिन सिर्फ यही पहलू नहीं था। युद्ध के इतर उन्होंने जो शासन प्रणाली स्थापित की, जो रणनीति उन्होंने अपने जीवन के अंदर, अपने सार्वजनिक राजनीतिक जीवन के अंदर उपयोग करी, वो इतनी सटीक थी, इतनी उम्दा थी और इतनी बेहतरीन थी कि जिस पर चल करके उन्होंने शत्रु की कूटनीति को, षड्यंत्र को नस्त नाबूद कर दिया था। शत्रु भी कोई छोटा मोटा शत्रु छोटा मोटा शत्रु नहीं, भयंकर विकराल ऐसा दानव जिसने भारत के अधिकतर राजाओं को अपने दरबार के अंदर मनसबदार बना के रखा था। ऐसा भयंकर क्रूर अत्याचारी आतताई आतंकवादी मानसिकता का व्यक्ति के सामने उन्होंने उसकी कूटनीति षड्यंत्र को परास्त किया, जबकि उसके गद्दी भेजे गए गद्दार चप्पे चप्पे पर मौजूद थे। उन गद्दारों को छांट छांट करके, जैसे छलनी में से छांट देते हैं ना हम, कचरा कचरा उन्होंने छांट करके साफ कर दिया था। ऐसे थे हमारे छत्रपति शिवाजी महाराज। तो साथियों, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और सीखने को भी मिलेगा छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन से। आइए मैं आपको बात बताता हूँ, बहुत जो रोचक किस्सा है कि एक दैत्याकार, एक राक्षस रूपी एक अफजल नाम का आतंकी भेजा गया था छत्रपति शिवाजी महाराज की हत्या करने के लिए। उसने बीड़ा उठाया था। पहले का के समय में बीड़ा उठाया जाता था कि कौन बीड़ा लेगा, कौन सुपारी लेगा, तो उसने वो बीड़ा और सुपारी उठाया था और कहा था कि मैं छत्रपति शिवाजी को उनको मार करके और आ जाऊंगा। ऐसा उसने भरे दरबार में कहा था, बीड़ा उठा करके, सुपारी लेकर के, कि मैं छत्रपति शिवाजी महाराज को क्या कर दूंगा, मार दूंगा। और ऐसी मंशा लेकर के वो चला था। छत्रपति शिवाजी महाराज की नीति इतनी बेहतरीन थी, इतनी उम्दा थी कि उन्होंने पहले से ही तय कर लिया था। वो तो पहले ही जीत चुके थे, उनके मस्तिष्क में सारी फिल्म एकदम चल रही थी और स्पष्ट था, उनकी आंखों के सामने सारा भविष्य स्पष्ट था। और ये कब होता है? जब व्यक्ति दूरगामी परिणामों को लेकर के सचेत रहता है और उन सचेत अवस्था में, मतलब पूरे होशो हवास में कहा जाता है ना, ए होश में फैसला लेना, तो वो थे शिवाजी महाराज। कभी भी भावनाओं में बह करके या कभी भी अति उत्साह में आकर के उन्होंने कोई कार्य नहीं किया, उन्होंने हर कार्य किया तो वो सोच समझ करके, इसीलिए वो छत्रपति बने। उस टाइम भी बहुत सारे थे, लेकिन सब वहां चाटुकारिता कर रहे थे। किसकी किसकी कर रहे थे? औरंगजेब की, मुगलों के दरबार में ए साहब ए साहब ऐसे कर रहे थे। <laughs> शहनशाह की जय हो, आलमगीर की जय हो, ऐसे। हाँ, उसके आगे झुके, कमर मेरुदंड जिन्होंने अपनी झुका ली थी। छत्रपति शिवाजी महाराज खड़े रहे, उन्होंने सर झुकाना, स्वाभिमान को अपमानित करते हुए जीवन जीना नहीं स्वीकार किया और इसीलिए वो बने छत्रपति। हाँ, सिर्फ तलवार की धार से युद्ध नहीं जीता जाता, मन की और आत्मबल की शक्ति से भी सबसे पहले हर युद्ध जीवन के जीते जाते हैं। इसीलिए कह रहा हूं कि छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो सुनिए, छत्रपति शिवाजी महाराज पहले ही तय कर चुके थे कि अफजल तो है गद्दार मानसिकता का, अफजल तो है धोखेबाज प्रवृत्ति का, अफजल धोखा देगा देगा देगा, ये तय था। क्यों? क्योंकि उनको उसकी प्रवृत्ति पता थी कि वह यह व्यक्ति एक तो अति हिंसक है और यह मानवीयता के किसी भी पहलू में खरा नहीं बैठता, इसलिए ये क्या करेगा, ये वार करेगा। और ये वार कहाँ करेगा? पीछे से करेगा। छत्रपति शिवाजी महाराज ने पूरे कारीगरों को बुला करके बेहतरीन से बेहतरीन एक ऐसे औजार अस्त्र निर्मित किए, इन्वेंशन कह कह दूं कि ऐसे इन्वेंशन उन्होंने किया उस समय पर हथियारों का। उन्होंने कारीगरों के साथ बैठ करके अपने आ, उस समय के उनके जो हथियार बनाने वाले थे शस्त्रागार में, उनके जो कारीगर थे उनको बुला करके ऐसे हथियार बनवाए जो ऊपर से अलग दिखते थे और अंदर से कुछ और होते थे। साथियों ध्यान रखिए, उन्होंने ऐसे हथियार जो ऊपर से अलग थे और अंदर से ऊपर से तो अंगूठी जैसे लग रहे थे, लेकिन अंदर से शक्ति से संपन्न तीक्ष्ण धार के ऐसे वाघ नख के स्वरूप में थे कि जो घुसते ही पेट फाड़ दे, जहां लगे वहां से मांस फाड़ दे, शरीर फाड़ दे, भयंकर से भयंकर जो चमड़ी होती उसको तक उधेड़ दे। तो ऐसे उन्होंने अस्त्र औजार निर्माण किए, पूरे कवच बनवाए अपने सिर को, अपने आज कैसे हमारे सैनिक होते हैं पैरामिलिट्री फोर्स के या ब्लैक कमांडो एनएसजी के होते हैं, वो पूरा बुलेट प्रूफ वगैरह सब तैयार होके जाते हैं। ऐसे छत्रपति शिवाजी महाराज पूरे प्रोटेक्ट होकर के फिर उसकी छावनी के अंदर पहुंचे थे, जो शामियाना बनवाया गया था उसके लिए, अफजल के लिए, कि ये ऐसा करेगा तो ये ऐसा होगा, ये ऐसा करेगा तो ये ऐसा होगा। अफजल ने जैसे ही छत्रपति शिवाजी महाराज की गर्दन को हल्का सा जोर से पकड़ा, बस ये करना था। और शिवाजी महाराज को तो पता था अब क्या करना है। युद्ध तो पहले ही जीता जा चुका था, यह युद्ध पहले ही जीता जा चुका था। कब? इसीलिए कहता हूं साथियों, आप जीवन में जब भी कोई कार्य करें तो उसके पहले ही सारी नीतियां तय हो जानी चाहिए, आप विजयी ही होंगे। कदम निरंतर चलते जिनके विजय सुनिश्चित होती उनकी घोषित यह परिणाम है। हाँ, जिनके कदम निरंतर चलते रहेंगे, सोच समझ करके चलते रहेंगे, निरंतर सोच समझ करके कर्तव्य पथ पर जिनके कदम चलेंगे उनको विजय मिलने वाली है। और यह विजय हम सब मिलकर के ले अपने अपने जीवन में भी और सार्वजनिक राष्ट्रीय रूप से भी और वैश्विक पटल पर भी हम यह विजय प्राप्त करें। इसके लिए मेरी आप सभी से यही मेरा आप सभी से विनम्र निवेदन है कि हम सब मिलकर के छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन से यह नीतियाँ सीख लें।